हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Rajiv competitive classes में। जुटिए सब जल्दी फ्रेंड्स, जुटिए। हाँ चलिए, तो आज का जो टॉपिक है वो है मध्यकालीन मुगल काल। ठीक है, मध्यकालीन मुगल काल से आज प्रश्न आपका है, तो यही मैं आज आपको बताऊंगा। तो आइए फ्रेंड्स, सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि मुगल वंश के संस्थापक थे। तो मुगल वंश के संस्थापक कौन थे फ्रेंड्स? ये थे बाबर। कौन थे फ्रेंड्स मुगल काल के संस्थापक? बाबर। ठीक है, बाबर थे। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। चलिए तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, जुटिए जल्दी आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि मुगल, बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की। तो बाबर ने मुगल वंश की स्थापना की, कब की थी बाबर ने मुगल वंश की स्थापना? तो ये किए थे आपका, कब किए थे? ये किए थे 1526 ईस्वी, 1526 ईस्वी में। चलिए अब देखिए आपका तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न क्या है कि बाबर का जन्म हुआ था। तो बाबर का जन्म कब हुआ था फ्रेंड्स? कब हुआ था बाबर का जन्म फ्रेंड्स? तो बाबर का जन्म हुआ था 483 में। कब हुआ था? 483 में। ठीक है, 483 में हुआ था। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। चलिए फोर्थ नंबर का प्रश्न क्या है कि बाबर ने 1526 ईस्वी में वंश के शासक को हराकर मुगल वंश की स्थापना की। तो कब किए थे? तो ये किए थे लोधी वंश को। ठीक है, लोधी वंश को हराकर मुगल वंश का स्थापना किए थे बाबर। ठीक है, ये आप ध्यान करके रखिएगा। चलिए अब आपका देखिए, अब आपका पांचवा प्रश्न है कि भारत में ग्रांड ट्रंक रोड बनवाया था। तो किसने बनवाया था? शेरशाह सूरी ने। किसने? याद करके रखिएगा कि शेरशाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक भारत में बनवाया था सबसे पहले। ठीक है, तो ग्रांट रोड का कौन बनवाए थे भारत में? तो शेरशाह सूरी। ठीक है, शेरशाह सूरी बनवाए थे। चलिए अब आपका छठवां प्रश्न, छठा प्रश्न देखिए क्या है। छठा प्रश्न है कि दीन ए अलाही नामक नया धर्म शुरू किया गया था। तो किसने किए थे नया धर्म शुरू? देखिए किसने किए थे? तो अकबर द्वितीय ने किए थे। कौन किए थे? अकबर द्वितीय ने। चलिए अकबर द्वितीय ने किए थे। अब देखिए आपका सातवां प्रश्न है, पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। तो कब हुआ था पानीपत का प्रथम युद्ध? कब हुआ था फ्रेंड्स? तो ये हुआ था 21 अप्रैल 1526 ईस्वी। ईस्वी नहीं लिखा है, ने, नहीं लिखा हुआ है, मिस्टेक हो गया है थोड़ा, लेकिन ईस्वी में हुआ था, ये आप ध्यान करके रखिएगा। ठीक है, आप अपने बुक में, नोटबुक में नोट कर लीजिए ईस्वी। ठीक है, 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था। चलिए अब आपका आठवां प्रश्न देखिए। आठवां प्रश्न क्या है? आठवां प्रश्न क्या है फ्रेंड्स? आठवां प्रश्न है कि मुगल वंश काल, मुगल वंश या काल की मुख्य राज्य भाषा थी, तो कौन सी थी? ये कौन सी थी फ्रेंड्स? ये फारसी थी। ये आप ध्यान करके ये रखिएगा कि मुगल वंश का मुख्य राज्य भाषा क्या था? तो फारसी था। क्या था फ्रेंड्स? फारसी। ठीक है, फारसी। अब चलिए अब आपका नौवां प्रश्न, भारत में मुगल राज्य, भारत में मुगल राज्य की स्थापना हुई, ठीक है, तो कब, किसके बाद हुई थी? ठीक है, तो ये बोल रहा है प्रश्न में, तो आप यहाँ पर बता देता हूं मैं कब हुई थी। तो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद, ठीक है, पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद। चलिए तो आप ध्यान करके रखिएगा कि भारत में मुगल राज्य की स्थापना हुई पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद, ठीक है, क्योंकि ये उसको लोधी वंश को हरा कर उसके बाद ये मुगल वंश को स्थापना किया था बाबर, ठीक है। चलिए अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, अब दसवां क्वेश्चन क्या है? दसवां क्वेश्चन आपका क्या है कि मुगल वंश का अंतिम शासक था। तो मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था फ्रेंड्स? बहादुर शाह। बहादुर शाह मुगल वंश का, ये मुगल वंश का अंतिम शासक था। मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? बहादुर शाह। ये आप ध्यान करके रखिएगा। तो चलिए और नेक्स्ट क्वेश्चन आपका लेते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको मुगल, मुगल कालीन, मध्यकालीन मुगल, मुगल वंश द्वितीय के बारे में मैं आपको बताता हूँ, ठीक है, मध्यकालीन मुगल काल द्वितीय, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन मतलब कि इसका अगरमा क्वेश्चन क्या है? अगरमा क्वेश्चन, ग्यारहवां क्वेश्चन है कि अकबर बनवाए गए उपासना भवन का नाम था, तो क्या था? क्या था? इबादत खाना, ठीक है, क्या था? इबादत खाना, ये था। चलिए आपका दसवां मतलब कि अब इसका बरमा प्रश्न, बरमा प्रश्न इसका क्या है फ्रेंड्स? बरमा प्रश्न है मुगल प्रशासन व्यवस्था में मनसबदारी प्रणाली को प्रारंभ, प्रारंभ किया, तो कौन किया था? अकबर ने। कौन किए थे? अकबर ने किए थे। चलिए तो कौन किए थे? अकबर। कौन किए थे? आपके अकबर ने, अकबर ने किए थे। चलिए अब आपका तेरहवां प्रश्न है कि अपने काल के महान, अपने काल के महान संगीतज्ञ तानसेन दरबार में थे, ठीक है, किसके दरबार में थे? तो अकबर के दरबार में थे। किसके दरबार में थे? महान, महान अकबर राजा जो थे उनके दरबार में, ठीक है। चलिए अब आपका चौदहवां प्रश्न क्या है ये हम सॉल्व करते हैं। चौदहवां प्रश्न आपका है कि अकबर के शासन में भू राजस्व सुधार के लिए डरमल, ठीक है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है पंद्रहवां क्वेश्चन की हुमायूं, हुमायूं नामक लिखा गया था, तो कौन लिखा गया था? हुमायूं नामक गुलबदन बेगम द्वारा, ठीक है, क्या? गुलबदन बेगम द्वारा। चलिए किसके द्वारा लिखे थे? गुलबदन बेगम द्वारा, गुलबदन बेगम द्वारा, ये आप ध्यान करके रखिएगा। चलिए अब आपका सोलहवां प्रश्न क्या है ये हम सॉल्व कर देते हैं। सोलहवां प्रश्न है कि पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी, तो पानीपत की दूसरी लड़ाई कब हुई थी? ठीक है, कब हुई थी पानीपत की दूसरी लड़ाई? कब हुई थी फ्रेंड्स? पांच अप्रैल, ठीक है, फाइव अप्रैल फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स को हुई थी, ईस्वी को हुई थी, ठीक है, पानीपत की दूसरी लड़ाई हुई थी। चलिए अब आपका सत्रहवां प्रश्न, मनसबदारी प्रणाली मुगल शासक शासन व्यवस्था लागू की, तो किसने की थी फ्रेंड्स? किसने की थी? किसने की थी फ्रेंड्स? तो ये किए थे आपका अकबर ने। किसने किए थे? अकबर ने। चलिए अब आपका अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं हम।
हाँ तो अठारहवां प्रश्न, जी हाँ अठारहवां प्रश्न आपका देख लेते हैं। हाँ जी हाँ चलिए तो अठारहवां प्रश्न देख लेते हैं आपका। अठारहवां प्रश्न क्या है कि बाबर ने भारत पर आक्रमण किया था, तो कब किया था? पांच बार। भार, भा, बाबर जो थे मुगल वंश के संस्थापक, उनका पूरा नाम जहीरुद्दीन बाबर है, तो आप जानते ही होंगे। और वो जो थे वो पांच बार, पांच बार भारत पर आक्रमण किए थे बाबर, ठीक है, भारत पर पांच बार किए थे। जी हाँ, पांच बार भारत पर आक्रमण किए थे। चलिए अब आपका है उन्नीसवां प्रश्न की पानीपत की लड़ाई हुई, पानीपत की लड़ाई किसके किसके बीच हुई, ये पूछ रहा है ये क्वेश्चन में। तो कब हुई थी, एक की कब हुई ये तो पहले मैंने आपको बताया दिया, और किसके किसके बीच हुई तो ये पूछ रहा है, ठीक है। तो चलिए 21 अप्रैल 1526 ईस्वी, देखिए किसके किसके बीच हुई थी, 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को इब्राहिम लोदी एवं बाबर के बीच हुई थी, ठीक है। किसके किसके बीच हुई थी? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच हुई थी, ठीक है, ये आप ध्यान करके रखिएगा। चलिए तो पानीपत की लड़ाई में इब्राहिम लोदी और एवं बाबर के बीच हुई थी। और जो बाबर को कौन बुलाया था भारत, ये भारत में पांच बार ये आक्रमण किया, किस किसके द्वारा, मतलब कि कौन आया था, इसका मदद किया था, तो कौन किया था? राणा सांगा और आलम खां। आलम खां कौन थे? इब्राहिम लोदी के चाचा। इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां और राणा सांगा ने आमंत्रित किया बाबर को भारत आने के लिए, और इसका पूरा तहस नहस कर दिया। इसके पीछे इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खां और राणा सांगा थे। उसके बाद बीसवां प्रश्न आपका मैं दिखा देता हूँ आपको, बीसवां प्रश्न इसका, जी हाँ, हाँ जी हाँ, तो बीसवां प्रश्न, बीसवां प्रश्न आपका क्या है फ्रेंड्स, देखिए ये सॉरी ये कट कर देता हूँ। देखिए बीसवां प्रश्न, जी हाँ, तो बीसवां प्रश्न ये क्या है आपका, बीसवां प्रश्न ये तो मैंने आपका सॉल्व कर दिया, ये तो मैंने आपका सॉल्व कर दिया। अब बीसवां प्रश्न क्या है ये मैं आपका सॉल्व करता हूँ। तो देखिए ये देखिए उन्नीसवां प्रश्न मैंने सॉल्व कर दिया, बीसवां प्रश्न मैं बताता हूँ। मध्यकाल का प्रथम शासक था, मध्यकाल का प्रथम शासक था, मध्यकाल का, तो कौन था? इब्राहिम लोदी। कौन थे? इब्राहिम लोदी, ठीक है, इब्राहिम लोदी। चलिए तो देखिए इब्राहिम लोदी से बहुत प्रश्न आ रहे हैं, तो इससे बहुत प्रश्न exam में पूछे जाते हैं। जो इब्राहिम लोदी है वो उनका चाचा का नाम कौन कौन आमंत्रित किया, ये सब तो मैंने आपको बता दिया। और एक सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी, उसके बाद ये थे, ठीक है। सबसे दिल्ली सल्तनत का, दिल्ली सल्तनत में ये आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर तो मैं मुगल काल पढ़ा रहा हूँ, दिल्ली सल्तनत बाद में पढ़ाऊंगा, ठीक है। चलिए तो ये मैंने आपको सॉल्व कर दिया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हो गया है पूरा। तो अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आए प्लीज़ फ्रेंड्स इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारा वीडियो को वीडियो को आप तक पहुंचाया जाए, ठीक है। तो तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, हम फिर मिलते हैं नए टॉपिक के साथ।